नमस्कार दोस्तों, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम LC Oscillators के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। पहली बात आपको बता दूं कि जो भी Oscillators हैं मेनली वो आपके दो टाइप से डिवाइड किए जाते हैं। हार्मोनिक Oscillators मेनली दो टाइप से डिवाइड होते हैं। हार्मोनिक Oscillators वो होते हैं जिनकी आउटपुट साइनोसोडल आउटपुट्स हो। तो इन Oscillators को फ्रेंड्स दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, एक कहते हैं आरसी ऑसिलेटर और एक कहते हैं LC Oscillators. ये जो इनका क्लासिफिकेशन है ये प्योरली आपका फीडबैक नेटवर्क के जो कंपोनेंट है उसके बेसिस पे किया जाता है। अगर फीडबैक नेटवर्क में सिर्फ रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस हैं तो वो हमारा आरसी ऑसिलेटर होता है। आरसी Oscillators में फेज शिफ्ट ऑसिलेटर और वेन ब्रिज Oscillators हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर फीडबैक एलिमेंट में आर नहीं है यानी रेजिस्टेंस नहीं है, सिर्फ इंडक्टर और कैपेसिटर है, तो वो आपका LC बना, उसे हम कहते हैं LC Oscillators. LC Oscillators भी फर्दर आपके तीन टाइप से डिवाइड किए जाते हैं। एक होता है दोस्तों आपका हार्टले हार्टले ऑसिलेटर, एक होता है आपका Colpitt's Oscillator और एक होता है आपका क्लेप्ट, क्लेप्ट Oscillators, राइट। तो इस वीडियो में LC Oscillators के बारे में ही स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट पॉइंट, अगर आपके फीडबैक नेटवर्क में L और C के कॉम्बिनेशंस हैं, आर नहीं है, तो ऐसे Oscillators बहुत हाई फ्रीक्वेंसीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। दूसरा क्या है कि LC Oscillators है तो फीडबैक नेटवर्क्स में आपके इंडक्टर और कैपेसिटर ही होंगे, रेजिस्टेंस आपका नहीं होगा। बात करते हैं ब्लॉक डायग्राम की। जैसा कि आपको पता है Oscillators में हमें कोई ऐसा स्पेशल इनपुट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती, कोई भी नॉइज़ सिग्नल आपका एक इनपुट की तरह काम करता है, फिर वो एम्पलीफायर से पास होगा तो उसको जो एम्पलीट्यूड है वो आपका एम्पलीफाई हो जाएगा। अब फाइनली जो आउटपुट है वो आउटपुट फीडबैक नेटवर्क की इनपुट बन जाती है। फीडबैक नेटवर्क का जो गेन फैक्टर है उसे हम बीटा कहते हैं। इसका जो आउटपुट है वो वी एफ वोल्टेज है और वही वोल्टेज आपकी फिर एम्पलीफायर्स का इनपुट बन जाती है। धीरे-धीरे ऐसे ही सिग्नल प्रोसेस होगा और अल्फ़ा और बीटा यानी ए और बी जब आपका वन होगा, ए एम्पलीफायर का गेन, बीटा आपका जो है वो फीडबैक नेटवर्क का गेन फैक्टर है, इन दोनों का प्रोडक्ट जब वन होगा तो उस टाइम पे बार्कहासन क्राइटेरिया हम फॉलो करेंगे और उसके बेसिस पे आउटपुट पे सस्टेन्ड ऑसिलेशन मिल जाती है। तो अब बात करते हैं फीडबैक नेटवर्क्स की। जैसा कि पहले बताया कि LC Oscillators है तो फीडबैक्स में सिर्फ एल और सी ही होंगे, और आपको पता है कि जो एल है वो कितना अपोजिशन करता है उसे हम इंडक्टिव रिएक्टेंस कहते हैं, यानी एल हो या सी हो, इनको हम इम्पीडेंस मान के चलते हैं, तो इनको हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं, राइट। L की वजह से मिलने वाली अपोजिशन इंडक्टिव रिएक्टेंस कहलाती है, C की वजह से मिलने वाली अपोजिशन कैपेसिटिव रिएक्टेंस कहलाती है। तो दोस्तों जो फीडबैक नेटवर्क है उसकी सर्किटरी कुछ ऐसे होगी। एक जो एलिमेंट है वो आपका Z1 होगा, दूसरे Z2 और Z3 इनके बीच में आपका सेंटर टैपिंग हो जाता है। Z2 जो कंपोनेंट है ठीक इसके अक्रॉस जो वोल्टेज मिलेगी उसे VF voltage या फीडबैक नेटवर्क का आउटपुट वोल्टेज कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Z1 क्या है, Z2 क्या है, Z3 क्या है, इसके बेसिस पे हम इसको तीन अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका Z2 और Z3 मान लीजिए इंडक्टर है और वो दोनों इंडक्टर बीच में सेंटर टैप्ड हैं तो और Z1 आपका कैपेसिटर है, तो फिर ये कॉम्बिनेशन आपका Hartley Oscillator बना देता है। अगर आपका मान लीजिए Z2 और Z3 कैपेसिटर्स हैं दो और Z1 आपका एक इंडक्टर से बना है, तो फिर वो कॉम्बिनेशन हमारा इसे Colpitt's Oscillator बना देता है। इस वीडियो में कुछ मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस हैं जो बहुत यूज़फुल हैं। आने वाले जब इन Oscillators को हम स्टडी करेंगे तो वहाँ डेरिवेशन नहीं करेंगे, यहाँ से जो कंक्लूजन लेंगे उस कंक्लूजन का डायरेक्टली वहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो वी एफ है वो क्या होगा देख लीजिए। ये आपका वी नॉट यहाँ अप्लाई हुआ एम्पलीफायर का आउटपुट, Z3 और Z2, Z2 के अक्रॉस अगर आप चाहते हो तो Z3 और Z2 आपका सीरीज में कनेक्ट है, तो डेफिनेटली यहाँ पे वोल्टेज डिवीजन रूल लगेगा और VF होगा आपका Z2 divided by Z2 plus Z3 multiply with V naught, right. अब यहाँ से वी नॉट इसका डिवीजन में लिख लीजिए, वी एफ आपका होगा दोस्तों V F upon V naught, ये बन जाएगा आपका Z two divided by Z two plus Z three. और इसको क्या कहते हैं, यही है हमारा गेन फैक्टर, यानी बीटा एक्सप्रेशन हमारा आ चुका है, ये हमारा बीटा एक्सप्रेशन है। अब दोस्तों थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जो हमारे यहाँ एम्पलीफायर्स हैं नॉर्मली वो वोल्टेज एम्पलीफायर्स होते हैं। वोल्टेज एम्पलीफायर का इनपुट रेजिस्टेंस आर इन है, ये उसका एक इक्विवेलेंट सर्किट है। ए वी जो है ये आपका वोल्टेज गेन है, मल्टीप्लाई विद इनपुट, यहाँ पे आपका आउटपुट वोल्टेज मिलेगा। लेकिन एम्पलीफायर में are not उसका कुछ आउटपुट रेजिस्टेंस भी रहता है, और ये जो वी नॉट है इस पे डेफिनेटली एक लोड रेजिस्टेंस होगा या लोड इम्पीडेंस होगा जहां हम इसे लेंगे। तो वो जो लोड इम्पीडेंस है, फीडबैक नेटवर्क जो है वो एक तरीके से लोड इम्पीडेंस का काम करता है इसके लिए। और इसका मतलब अगर मैं इसका ओवरऑल इम्पीडेंस निकाल लूँ तो उसको मैं ZL से रिप्रेजेंट करा सकता हूँ। तो ये जो ZL है इसके अक्रॉस जो फाइनली वोल्टेज मिलेगी वो मुझे आउटपुट वोल्टेज होगी, दैट इज़ वी नॉट.
तो वो क्या बनेगा, Z L divided by R naught plus Z L multiply with source voltage, वो इसके लिए A V into V in है, यानी यहाँ पे मैंने वोल्टेज डिवीजन का फार्मूला अप्लाई किया, ये मेरा वी नॉट आ गया। Finally V naught V in को मैं इसके डिनोमिनेटर में ले गया, V naught upon V in that is A V जो इस वोल्टेज एम्पलीफायर का गेन है, into Z L into Z L plus R naught. अब फाइनली जो आपका ये जो एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन है दोस्तों आपका कैपिटल ए, यानी ये आपका है गेन, राइट। तो ए भी आ चुका है, बीटा भी आ चुका है, तो जेड एल क्या होगा, जेड एल है जेड टू और जेड थ्री, इस दोनों का सम होगा और ये जेड वन के साथ पैरेलल कॉम्बिनेशंस में होंगे। तो इसको लिखेंगे हम Z two plus Z three multiply with Z one divided by तीनों का sum, Z one plus Z two plus Z three, ये आपका जेड है। तो अब मैं फाइनली एक कॉन्सेप्ट यूज़ करूँगा और कॉन्सेप्ट क्या है वो देख लीजिए। अगर मुझे इसको ऑसिलेटर बनाना है तो डेफिनेटली मेरा जो अल्फ़ा इंटू बीटा है वो हमेशा क्या होना चाहिए, वो हमेशा वन होना चाहिए। वन क्या होता है दोस्तों, एक रियल नंबर होता है। यानी अब मैं यहाँ पे इस अल्फ़ा को और बीटा को मल्टीप्लाई करूँगा, मल्टीप्लाई करके ये देखूंगा कि अगर कोई इमेजिनरी पार्ट आया तो उसको मैं जीरो पुट करूंगा। तो यहाँ से जो अल्फ़ा है वो ये है A V Z L divided by Z L plus Z naught. Z L आपकी ये वैल्यू है, मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे बनेगा दोस्तों आपका Z two plus Z three multiply Z one divided by Z L plus R naught, ये हो जाएगा आपका Z Z one Z two plus Z three, ठीक है, divided by Z one Z two and Z three plus R naught, right. ये तो आपका क्या है पूरा, ये तो है भाई हमारा अल्फ़ा। अब बीटा क्या है, बीटा है आपका Z two divided by Z two plus Z three, right. ये है हमारा बीटा। इन दोनों का प्रोडक्ट डेफिनेटली क्या होना चाहिए, एक रियल नंबर होना चाहिए और एक्चुअल वैल्यू उसकी वन होगी, ठीक है। अब यहाँ से एक चीज़ पता लगी, Z two plus Z three, Z two plus Z three, ये तो मेरा कैंसिल आउट हो गया। आगे मैं इसको सोल्व करूँगा तो कैसे होगा, ए वी, ठीक है, जेड वन, ठीक है, जेड टू इसके साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है, डिवाइडेड बाय इसका मैं एलसीएम लूँगा तो are note के साथ ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। दोस्तों यहाँ are note capital था तो यहाँ भी मुझे कैपिटल लिखना चाहिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो नीचे मैंने एलसीएम लिया, एलसीएम लेने के बाद क्या बना, Z one Z two plus Z three, ठीक है, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, that is R naught multiply with Z one Z two and Z three, और ऊपर जाके फाइनली ये आपका क्या होगा, ऊपर जाके ये आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, right. So this is Z L, okay. अगर ये जेड एल है तो जेड एल ये है, तो यहाँ पे जेड एल ये मैंने इनकम्प्लीट लिखा हुआ है, ये आपका फाइनली यहाँ भी आएगा, that is one upon Z one Z two and Z three, ये यहाँ भी आएगा क्योंकि पूरा जेड एल जब आप यहाँ पुट करोगे तो क्या बनेगा, यहाँ भी जेड एल पुट होगा और यहाँ भी मैंने ये पूरा पुट कर दिया, इसको, अ, ध्यान नहीं दिया, ये मैंने अब पूरा पुट किया है इसमें। तो फाइनली ये जाके आपका क्या होगा, ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा Z one Z two and Z three. लेकिन यहाँ पे क्या है, डिनोमिनेटर में ये फैक्टर भी लिखना ज़रूरी है, तो ये बन जाएगा आपका Z one Z two and Z three, right. And इसका जो प्रोडक्ट है that must be equal to real values. तो अब फाइनली ये Z one Z two Z three और इसका जो है ये आपका फाइनली क्या होगा, कैंसिल आउट होगा। अब क्या बचा, अब ये बचा A V Z one Z two divided by Z one Z two plus Z one Z three plus R naught और तीनों का sum Z one Z two and Z three, ठीक है। And that must be equal to real numbers, that is equal to one. अब दोस्तों जो जेड वन है वो क्या है ये देख लीजिए। जेड वन, जेड वन कुछ भी हो डेफिनेटली ये आपका रिएक्टिव इम्पीडेंस है, तो इसको लिखूंगा मैं J X one. Z two या एल होगा या सी होगा उसको लिखूंगा मैं J X two. Z three ये इसको लिखूंगा मैं जे एक्स थ्री। तो इन वैल्यूज़ को यहाँ पुट कर लीजिए, Z one J X one, Z two J X two, J से J, J square, J square minus one होता है दोस्तों। तो ऊपर वाली जो टर्म है वो बचेगी ए वी इन माइनस, तो आएगा बिल्कुल X one into X two divided by Z one into Z two, वही आपका minus X one into X two, फिर Z one into Z three यानी जे एक्स वन और जे एक्स थ्री का मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा आपका X one into X three, ठीक है भाई, प्लस are not, और फाइनली इन तीनों का सम, तीनों का सम करेंगे J, X one X two X three, X one X two और एक्स थ्री, और जो आपका जे था वो कॉमन बाहर आ जाएगा। अब ये जो पूरा फैक्टर है इसमें ये देखिए ऊपर वाला रियल नंबर है, ये भी रियल है, ये भी रियल है, लेकिन ये आपका इमेजिनरी नंबर है। इमेजिनरी नंबर अगर होगा तो उसे मैं जीरो पुट करूँगा, तो इसका मतलब ये हुआ are not X one plus X two plus X three that must be equal to zero. R naught zero हो नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये आपका इंटर्न, आउटपुट रेजिस्टेंस है वोल्टेज एम्पलीफायर का। तो इसका मतलब X one plus X two plus X three ये आपका हंड्रेड परसेंट ज़ीरो होगा। इसका मतलब जब भी आप Oscillators स्टडी करोगे, LC Oscillators, तो उसमें फीडबैक नेटवर्क में जो कंपोनेंट्स होंगे उसकी जो आपकी, अ, रिएक्टिव इम्पीडेंस है उन तीनों का sum Z one Z two Z three X one X two X three, ये आपका रिएक्टिव इम्पीडेंस है, इन तीनों का सम आपका हमेशा ज़ीरो होगा। तो आने वाले वीडियोस में मैं ये डायरेक्टली फार्मूला यूज़ करूँगा, चाहे वो आपका Hartley Oscillator हो, चाहे Colpitt's हो, चाहे आपका क्लैम्प्ड हो। तो इसको यूज़ करके हम उसकी ऑसिलेटिंग फ्रीक्वेंसीज़ का एक्सप्रेशन बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये जो था ये आपके लिए इन तीनों Oscillators को समझने के लिए बेस वीडियो है। इसको अगर समझ जाओगे तो आने वाले सारे LC Oscillators की टाइप्स को ईजिली समझ जाओगे। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.